नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में जो डिस्कशन करेंगे वो hfcl को करेंगे। hfcl में एंटी डंपिंग ड्यूटी फ्री होने को लेकर के यूरोप से खबर आई और इस समय कंपनी ने टर्म लोन के बदले 60 लाख रुपया दिया है, 60 करोड़ उसको लेकर के है। और शॉर्ट टर्म थोड़े बहुत करेक्शन दिख रहे हैं, इसके कारण मैं कहूंगा जो भी लोग इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म के लिए हैं वो थोड़ा कॉशन रहेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म अभी भी इस स्टॉक में पॉजिटिव दिख रहा है और पोटेंशियली यहाँ से अपर साइड जाते दिखेगा। सबसे पहले यहाँ हमने एंटी डंपिंग ड्यूटी फ्री होने को लेकर के खबर दिखा यूरोप से, और दूसरा देखेंगे एक्सिस फाइनेंस लिमिटेड को कंपनी ने 60 crore as a term loan के रूप में अवेलेबल हुआ है। इसके अलावे टेक्निकली ट्रेंड अभी भी देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रांग है। डिलीवरी देखेंगे तो कंपनी की ठीक ठाक दिख रही है। आज का वॉल्यूम 2 करोड़ के आसपास का है और 2 crore is not a common volume, ये वॉल्यूम काफ़ी छोटा वॉल्यूम है। और जिस प्रकार से हमने देखा इस स्टॉक में कि टेक्निकली एक बड़ा ब्रेकआउट हुआ है 116 के आसपास का, तो जिस प्रकार से इसने एक ब्रेकआउट किया, हो सकता है रिट्रेसमेंट को इस जोन में इन बिटवीन 107 टू 120 पे आए और यहाँ से जो ट्रेंड कंटिन्यू करेगा तो 140, 180 और 220 के लेवल्स दिखेगा। और टेक्निकली जब तक 107 के नीचे की क्लोजिंग नहीं दे, बिल्कुल वीकनेस नहीं दिखेगी।